दोस्तो इससे पहले ही कि मैं ये रिपोर्ट आप लोगों के सामने रखूँ कि उससे पहले मैं आप लोगों से एक छोटा सा सवाल पुछना चाहूँगा कि दोस्तो क्या आप लोगों को भी ऐसा लगता है कि इन दिनों खिलाडी कुमार के जो प्यारे हेटर्स हैना वो बहुती चालाकी से खिलाडी कुमार के खिलाब सुन्यों जी चाल चल रहे हैं क्या क्या वो आपके साथ भुल मिलकर खिलाडी कुमार के क्रेज को बॉलिवोड के मार्केट में पूरी तरीके से खतम कर देना चाहते हैं तो भाई मैंने ये सवाल आप लोगों से क्यों पूछा है चलिए मैं आपको बताता हूँ हेलो प्रेंट्स मैं हूँ नरेंद्र रौर में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ हमारे चैनल याने की वाईरल लूसेंशन में तो दोस्तों ये बातों आपको जानते हूँ कि इन दिनों बॉलिवूड के रेल मेगा स्टार याने के गारेंटी कुमार, ख्लारी कुमार, रिकॉर्ड कुमार, याने के भाई स्पेडी कुमार, अक्षे कुमार अपनी आने वाली मच अवेटेट फिल्म यानि कि रक्षा बंधन को लेकर काफी चर्चाओं में हैं जिसका ट्रेलर कल ही जारी किया गया है हर एक सूर्शल मीडिया प्लेटफॉम पर इस बात की जानकारी के साथ कि भईया आप खिलाडी कुमार के इस पारिवारिक मूवी को देख सकते हो सिनेमा घरों में रक्षा बंधन के सूब उसर पर यानि कि ग्यारा अगस्त को ये फिल्म सिनेमा घर में रूलीज हो जाएगी और भाई इस फिल्म का मुकाबला या बॉलि वोड की मिस्टर पर्फिक्ट कहलाने वाले एक्टर यानि की आमिर खान की आने वाली एड़ोप्टेशन वाली मूवी लाल सिंग चड़ा से होने वाला है और भाई जब से खिलाडी कुमार के इस फिल्म यानि के रक्षा बंदन की घोषना की गई और जब से इस फिल्म को लेकर ये जानकारी हम लोगे सामने आई है इस फिल्म का मुकाबला आमिर खान के फिल्म यानि लाल सिंग चड़ा से सीधा सीधा होगा तो भाई एक जु है न वो एक्टीव हो चुका है खिलाडी कुमार के इस फिल्म के market value को कम करने में यानि कि बई इन लोगों की चाल को हम सभी को समझना पड़ेगा पहले ये लोग खिलाडी कुमार के फिल्म के ट्रेलर को देखते हैं फिल्म के पोस्टर को देखते हैं फिल्म के टीजर को देखते हैं फिल्म से जुड़ी हुई हर जानकारी को देखते हैं उसकी तारीब भी बहुत ही दिल खोल कर करते हैं यानि कि यह लोग आपके सूर में सूर मिलाकर यह कहते हुए नहीं ठकते हैं कि क्या ट्रेलर है, क्या टीजर है, क्या मूवी है, इस फिल्म के मादम से तो खिलाडी कुमार भाईया रिकॉर्ड तोड कमाई करेंगे यानि या पहले दिन वो आते हैं आपको यह बोलते हैं कि भाई खिलाडी कुमार की यह जो फिल्म है वो बॉक्स ओफिस पर आकर ब्लॉक बस्टर हिट होने वाली है और भाई जैसे ही इस फिल्म को लेकर थोड़ा सा भी नेगेटिविटी देखने को मिलता है सोचल मीडिया प पर आदारित है इससे पहले तो खिलाडी कुमार ने कई सारी बैक टू बैक रिमेक फिल्में दी है और उनकी 3-4 फिल्मे भैया बैक टू बैक फ्लॉप हुई है पहले वो आपको नाम याद दिलाते हैं बेलबटम का उसके बाद में लक्षमी बॉम का उसके बाद में वच् तो बहुत ही पुराना है ऐसी कई सारी फिल्में हम लोगो ने देख ली है और भाई इसी वज़े से इस फिल्म के टेलर को देखो 24 घंटों में कितना व्यूज मिला है यानि कि भिया घुमा फिरा कर ये आपके सामने खिलाडित गुमार के खिलाप नेगेटिविटी ही परोसे क्योंकि भिया इस फिल्म का मुकाबला एक ऐसे एक्टर की फिल्म के साथ बॉक्स आपिक पर होने वाला है जिनकी फिल्म को सपोर्ट करने के लिए एक अच्छा खासा भिया हुजुम उसके फीसे खड़ा है यानि भिया वो उनकी फिल्म की बुराई बिल्कुल नहीं लेकिन भी या खिलाडी कुमार के जो प्रसंसक है ना वाई वो असल माइने में फिल्मों के असली दिवाने हैं वो बायस्ड होके कभी भी खिलाडी कुमार के फिल्मों का सपोर्ट करते ही नहीं है यानि भी या खिलाडी कुमार के फिल्म की तारीफ करते हैं अगर खिलाडी क पूर्ण को लेकर अब ये बात कही जाने लगी है कि भाईया ये फिल्म तो फ्लॉप हो जाएगी अच्छा सपोर्ट नहीं मिला इस फिल्म को जो लोग कल इस फिल्म की तारीफ करते में नहीं ठक रहे थे आज वो इस फिल्म को लेकर ही कहने लगे कि भाईया 24 गंटों में इस तो वन करोड 80,61,118 लोगों ने इस फिल्म के ट्रेलर को तब तक देख लिया था जब तक मैं ये रिकॉर्ड आप लोगों के लिए लिख रहा था वही पर अगर हमनों बात करी भी है लाइक वाले सेक्शन की तो भीया इस फिल्म के ट्रेलर को जो अब तक लाइक मिला है य उसके बाद अगर हमनों बात करी भीया जी के दूसरे प्लेटफॉर्म की यानि कि भीया जी टीवी मिडल इस्ट के ओफिशल यूट्यूब चैनल पर तो भीया इस यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर अब तक इस फिल्म के ट्रेलर को 7,18,626 लोगों ने ही देखा है और अगर हमनों बात करी भीया लाइक वाले सेक्षन की तो भीया वो आकड़ा है 47,000 का और अगर हमनों बात करी भीया कमेंट वाले सेक्षन की तो भाई यहां पर यह आकड़ा है 1,970 का यानि कि भीया ठीक ठाक सपोर्ट मिला है खिलाडी कुमार के इस ट्रेलर को इन दोनों प दोनों प्लेटफॉर्म पर ऐसा सपोर्ट मिलता है तो हमनों तो ये बात कैसा टेक भी है ना कि दो यूटूब के प्लेटफॉर्म के बादम से इस ट्रिलर ने 19 मिलियन का आंकड़ा पार किया है गंडों में तो भाई कैसे कल जो लोग इस फिल्म के ट्रिलर को ये कहते वे नहीं थक रहते हैं कि भाई इस फिल्म ने एमोशनल कर दिया इस फिल्म की कहानी बहुत ही सांधार है वही लोग एक दिन बाद इस फिल्म को लेकर ये कहने लग जाते हैं कि भीया ये फिल्म अब डूबने वाली है ये फिल्म भी फ्लॉप होने वाली है तो भाई थोड़ा सा सोचिये सोचिये नहीं सोचियेगा तो खिलाडी कुमार की इस फिल्म को भी जवरदस्ती ही पहले ही करवा दिया जाएगा हर एक सोसिल मीडिया प्लेटपॉम पे और जब किसी फिल्म के लिए नेगेटिविटी पहले से तैयार हो जाती है तो भाई उस फिल्म को लेकर अगर पॉजिटिव खबरे लेट से आती है तो भी उस फिल्म को कुछ मुनाफ़ा कुछ फायदा नहीं होत लेकर लिए मैं लेकर को जोर्द वाईएगा